हेलो दोस्तों, आज हम फ्रेंच वुमेन मूवी को एक्सप्लेन करेंगे। ये मूवी रिलीज हुई थी 1986 में। इस मूवी में बहुत अच्छे ट्विस्ट हैं, साथ ही इसकी एंडिंग भी बहुत अच्छी है, इसलिए मूवी को पूरा जरूर देखें। तो चलिए करते हैं मूवी को स्टार्ट। मूवी की शुरुआत होता है और हमें 16 साल के लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम रोजर है। रोजर को लेने के लिए उसी के घर की एक काम वाली आती है जिसका नाम है मिस लपीते। वो दोनों घोड़े पर बैठे होते हैं और वहां से जा रहे होते हैं। घोड़े के चलने की वजह से मिस लपीते के दोनों पपीते उछल रहे होते हैं और रोजर उसे देख रहा होता है। मिस लपीते को पता चल जाता है कि रोजर उसके संतरे को देख रहा है। और दूसरे सिर में हम ये देखते हैं मिस लपीते घोड़ा रोकती है और वहीं पर मूत्र विसर्जन करने लगती है। रोजर ये सब देखकर हैरान हो जाता है। रोजर घर पहुंचकर टहलने के लिए बाहर निकलता है। इसी दौरान वो देखता है उसके घर की एक मेड जिसका नाम मुरछेले है, वो किसी और के साथ घपाघप करवा रही होती है और मुरसेले रोजर को देखकर हंसने लग जाती है और रोजर ये देखकर हैरान हो जाता है। और रात में सोते समय रोजर को एक खन खन की आवाज़ आता है। रोजर जब बाहर आकर देखता है तो वो हैरान हो जाता है। वो देखता है उसी की घर की एक मेड चाय का प्लेट पकड़े हुए झुकी होती है और कोई उसके पीछे से गपागप कर रहा होता है। फिर एक दिन रोजर की छोटी बहन उसे बताती है कि हमारी मौसी मार्गेटा जो कि अभी भी वर्जन है। फिर रोजर पूछता है कि तुम्हें कैसे पता चला। बर्था कहती है कि मुझे हेलन ने बताया था, वो हमारे घर की मेड है। फिर रोजर पूछता है कि हमारी मासी ने अभी तक शादी क्यों नहीं किया। बर्था कहती है कि मुझे नहीं पता, शायद हमारी मासी को मर्दों से डर लगता होगा। अगली सुबह बर्था रोजर को एक नदी के किनारे लेकर जाती है जहां पर उसके घर के सारे नौकर नहाते हुए अपनी सीक्रेट शेयर किया करते थे। बर्था और रोजर एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं। तभी घर के सारे मेड नदी के उस तरफ आ जाते हैं। दोनों भाई बहन पेड़ के पीछे छुप जाते हैं और घर की सारी नौकरानियां आपस में पंचायत कर रही होती है। तभी नदी के दूसरे किनारे से तीन रामू काका गुजर रहे होते हैं। ये तीनों भी रोजर के घर के नौकर थे। तीनों मेड नदी को पानी देते हुए उस तरफ बैठी औरतों को अपने औजार दिखाने लगते हैं। मुरसेला भी कुछ कम नहीं थी, वो जोश में आकर अपना तबला उसे दिखा देती है। इसे देखकर वो कहते हैं, ये सब चीज बर्था और रोजर पेड़ के पीछे से छुपकर देख रहे होते हैं। अगले सीन में हम रोजर की बड़ी बहन एलिसा को देखते हैं जो कि अपने पापा के साथ घर पर आई हुई थी, जिसका घर के सभी फैमिली मेंबर स्वागत से स्वागत कर रहे होते हैं। एलिसा सबसे गले मिलती है। जब रोजर की बारी आता है तो वो सिर्फ उसे हाय हेलो करके अंदर चली जाती है। रोजर अपने साथ हुए पीछे की भेदभाव को समझ नहीं पाता है और निराश हो जाता है। रोजर की निराशा को बर्था समझ जाती है और उसे एक चर्च के अंदर लेकर जाती है, जहां दोनों छत के ऊपर चढ़कर अपनी मासी की बातें सुनने लग जाते हैं। उसकी मासी मार्गरेट चर्च के फादर के सामने अपने पाप कन्विंस करने लग जाती है। वो उस पादरी से कहती है, मुझसे बहुत बड़ा पाप हो गया है। वो पादरी पूछता है, क्या हुआ बेटी, मुझे बताओ। मार्गरेट कहती है, कुछ दिन पहले ही मेरा नेफ्यू रोजर समर के साथ छुट्टी लेकर घर आया है। जब से मेरा नैना उसके नैनों से मिले हैं तब से मैं उसके पीछे दीवानी हो गई हूँ। कई बार तो मैंने खुद को उसके साथ इंटीमेट होते हुए इमेजिन किया है। ये सारी बातें छत के ऊपर छुपा रोजर ध्यान से सुन रहा होता है। वो सोचने लगता है, चलो कोई तो है इस घर में जो मेरे बारे में इतना सोचता है। मार्गरेट के इन सब बातों को सुनकर पैदरी को नींद आ गया था। रोजर भी एक्साइटेड के मारे छत से नीचे गिर जाता है, जिसकी वजह से उसका भांडा फूट जाता है। अब रात को रोजर सो रहा होता है, तभी उसे फिर से बाहर खनखनाने की आवाज सुनाई देता है।
रोजर बाहर आकर देखना चाहता है कि कौन हेलन को बेलन दे रहा है। रोजर जब आगे बढ़कर देखने की कोशिश करता है, वैसे ही घपाघप का काम खत्म हो जाता है। वो सैली से पूछता है कि कौन रोज यहाँ पर घपाघप करता है। हेलन रोज यहाँ पर चाय का कप पकड़े हुए किसका बेलन लेती है। ये सुनकर सैली हंसने लग जाती है और मुस्कुराते हुए बोलती है, ये यहाँ का मेड का सीक्रेट है। एक दिन गुब्बे के तहखाने में रोजर गंदी बुक्स पढ़ रहा होता है। वहीं पर वो देखता है कि उसका नौकर आ गया है और तभी वो देखता है उसके साथ में हेलन भी आई है। अब हेलन को नौकर ने फंसाकर पीछे से घपाघप करना स्टार्ट कर दिया है। हेलन बहुत चिल्ला रही थी। हेलन की चीखने की आवाज़ सुनकर रोजर उसकी मदद करने के लिए जाता है, लेकिन हेलन उसे बोलती है, नहीं रुको, मुझे मजा आ रहा है। ये सुनकर रोजर हैरान हो जाता है। रोजर पीछे से जाकर देखने की कोशिश करता है कि कैसे हेलन के पिछवाड़े में घपाघप हो रहा है। वैसे ही वो नौकर मिलता है और वो उसे बोलता है, मेरा काम खत्म हो गया। फिर अगले सीन में हमें देखने को मिलता है किचन में मुर्सेले काम कर रही होती है। तभी रोजर वहां पर जाकर उसके पीछे से पकड़ता है और उसे घोरी बनाकर पेलने की कोशिश करता है। तभी मुर्सेले उसे गलती से प्लेट मार देती है। फिर वो रोजर से बोलती है, रोजर तुम हो, मैंने तुम्हें देखा नहीं था, तुम अगर चाहो तो मेरे साथ घपाघप कर सकते हो। रोजर जैसी घपाघप करने वाला होता है तभी उसके घर की दूसरी मेड आ जाती है। इसके कारण रोजर डर के वहां से भाग जाता है। अगले ही दिन उसके घर में एक पोस्टमैन आता है। पोस्टमैन बताता है 5 जनवरी को युद्ध होने वाला है, जिसके कारण सभी मर्दों को वहां पर जाना होगा। रोजर मन ही मन सोचता है सभी मर्द को जाने के बाद वो किसी के साथ भी घपाघप कर सकता है और रोजर बहुत ही खुश होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि घर के सभी मर्द जा चुके होते हैं और रोजर घर में अकेला ही होता है। सबसे पहले रोजर मुर्सेले के पास जाता है और उसे पकड़कर बेडरूम में लेकर जाता है और उसके साथ घपाघप करने लगता है। मुर्सेले भी अपनी अनबॉक्सिंग देखकर हैरान हो जाती है। रात भर रोजर उसके साथ घपाघप करता है। अगले दिन नदी के किनारे रोजर के घर की एक मेड बैठी होती है और रोजर तैरकर उसके पास जाता है। मेड रोजर को देखकर उत्तेजित हो जाती है और वो रोजर का किला लेना चाहती है। रोजर भी पानी से बाहर आता है और अपना किला उसकी पेनी में सटा देता है। और रात में हमें देखने को मिलता है रोजर उसकी मौसी के कमरे में बैठा होता है। तभी मार्गरेट वहां पर आती है और बोलती है, रोजर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? रोजर बोलता है, मैंने सुना है तुम वर्जन हो, जिस पर मार्गरेटा बोलती है, हाँ, इससे तुम्हें क्या, तुम अपने कमरे में जाओ। फिर रोजर बोलता है, मुझे तुम्हारी हेल्प करना है। इसके बाद वो अपनी मासी को घोड़ी बना देता है और उसके साथ रात भर घपाघप करता है। अगली रात में हमें हेलन को दिखाया जाता है जो कि रोज किसी न किसी का बेलन लेता रहता था, लेकिन अब तो कोई मर्द घर में था ही नहीं। इस चीज का फायदा उठाकर रोजर उसके कमरे में जाता है और उसे बोलता है, हेलन तुम रोज बहुत लोगों का बेलन लेती हो। फिर हेलन बोलती है, मैं तो सबकी मदद करती हूँ। फिर रोजर उसे झुका देता है और उसे बेलन देने लग जाता है। फिर अगली सीन में हमें रोजर की बड़ी बहन एलिसा को दिखाया जाता है जो कि घोड़े के तहखाने में घोड़े को साफ कर रही थी। फिर रोजर एलिसा के पास भी पहुंच जाता है और उसे पीछे से अपना बेलन देने की कोशिश करता है, लेकिन एलिसा उसे ऐसा करने से मना करती है। फिर रोजर उसकी अनबॉक्सिंग करने लग जाता है। फिर एलिसा मान जाती है। फिर रोजर एलिसा के हाथ में अपना किला दे देता है और उसके साथ भी घपाघप करने लग जाता है। फिर हमें देखने को मिलता है रोजर के कमरे में अब भीड़ लगी होती है। कोई ना कोई औरत रोजर के सामने जाकर घोड़ी बन जाती है।
और रोजर उसे अपना किला देने लग जाता है। फिर अगले सीन में हमें देखने को मिलता है रोजर की बड़ी बहन एलिसा बोलती है कि मैं अब प्रेग्नेंट हो चुकी हूँ। ये सुनते ही वो देखता है कि युद्ध खत्म हो चुका है और सभी मर्द घर में वापस आ रहे हैं। अब फिल्म में घर की सारी औरतें प्रेग्नेंट हो जाती है। रोजर जुगाड़ लगाता है और बोलता है, एलिसा तुम ऐसा करो, तुम अपने फियांसे के साथ घपाघप कर लो, इस चीज़ से सारा शक तुम्हारे फियांसे पर चला जाएगा। अब हम देखते हैं कि रोजर की मासी मार्गरेटा भी प्रेग्नेंट हो चुकी थी। रोजर उसे बोलता है कि तुम मेरे अंकल मिस्टर फ्रैंक से शादी कर लो। फिर मिस्टर फ्रैंक के साथ मार्गरेटा की शादी हो जाती है। अब मुर्सली जो कि वो भी प्रेग्नेंट हो चुकी थी, उसकी भी शादी गांव के किसी और मर्द के साथ हो जाती है। फिर अगले सीन में हमें देखने को मिलता है अपना रोजर जा रहा होता है और वो बहुत ही खुश होता है क्योंकि उसने इतना बड़ा काम जो कर दिया था। तो ये था आज का एक्सप्लेनेशन वीडियो। अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैं इस चैनल पे ऐसी मज़ेदार वीडियो अपलोड करते रहता हूँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching video, take care, bye bye.